फाइनली डिजनी प्लस होस्टार और ग्रेट इंडियन मडर को रिलीस कर दिया है जिसके लब इतने टाम से वेट कर रहे थे तो दोस्तों मैं आपको बताओंगा इस सीरीज में क्या कुछ खास देखने को मिला है आपको इससे देखना चाहिए या नही तो अगर आप जानना इसका मर्डर हो जाता एक पार्टी में उसके मर्डर के बाद उसके फादर काफी दा अलगी प्रकार से बिवार करना शुरू कर देते हैं जिनका रामा जगनात रहा है और उसके बहुत बड़े कातिल का पता लगाना चाहते हैं तो ऐसे में कहानी और भी जधादा इंट्रस्टिंग हो जाती है जहाँ पर एंटरी होती है हमारे नए करेक्टर्स की यानि के दो ऑफिसर्स की जो कि है दोस्तो प्रतिक गांदी और रिचाचड़ा प्रतिक गांदी इस सिरीज में सुरज जादाओ का रोल प्ले कर रहे हैं और साथी साथ रिचा चट्डा भी मौझूद है जो कि अपनी कमाल की एक्टिंग के लिए जाने जाती है दोस्तों रिचा चट्डा की एक्टिंग मुझे पर्सनली बहुत जादा बढ़िया लगती है इस सीरीज में सुधा भार्दवाच का रोल प्ले कर रही है तो यह दोनों ही ऑफिसर्स पता लगाना चाहते है कि आखिर किसने विकी राय को मारा है दोस्तों इस कहानी में सस्वेंस बहुत जादा अच्छी तरीके से दिखाया गया है साथे साथ मर्डर के पिछे के कारण भी देखने को मिले है जो कि आप सीरीज इसमें हमें टोटल 9 एपिसोड्स देखने को मिल रहे है यूकि पूरे इपिसोड्स काफे दादा इंटरस्टिंग है और दोस्तों मेरे हिसाब से डिजनी प्लास होस्टार की एक और मास्टर पिस सीरीज है तो दोस्तों यह ही था मेरा रिव्यू यह सीरीज को लेकर अगर कोई वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को जड़र से सस्क्राइब कर दीजेगा और बेल आकन को अनेबल कर दीजेगा चले मिलते हैं हम नेक्स वीडियो में